नमस्कार, मैं हूं शीतल कलस्कर और आपके लिए लेकर आई हूं एक खास शो diabetes Par Charcha. और इस टॉक शो में हम बात करने वाले हैं diabetes और उसे किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है। हमारे साथ यहाँ पर जुड़े हैं doctor Bansi Sabu sir, he is diabetologist Ahmedabad से सर हैं, हमारे साथ जुड़े हैं। नमस्कार सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Thank you.
कार्यक्रम को आगे ले जाने से पहले मैं आपसे निवेदन करूंगी, हमारे दर्शकों को आप अपने बारे में संक्षिप्त में माहिती दें।
मैं doctor Bansi Sabu, diabetologist, Ahmedabad based हूँ। मैं आरएसएसडीआई का past president, currently diabetes India का सेक्रेटरी और diabetes एशिया स्टडी ग्रुप का वाइस प्रेसिडेंट हूँ। इंटरनेशनल डायबिटिक फेडरेशन जो साउथ ईस्ट एशिया का रीजन का भी चेयर इलेक्ट भी हूँ।
थैंक यू सर। मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि diabetes हर किसी को है, ऑलमोस्ट, अ, तीन लोगों में से दो लोगों को diabetes आजकल हो रही है और सब तरफ यही होता है कि एवरीबॉडी इज टेकिंग मेडिसिन। सबका यही बोलना होता है कि diabetes कंट्रोल में नहीं आ रही है।
तो आपने बहुत ही उपयुक्त सवाल किया है कि हमारे देश के अंदर अभी 10 करोड़ से ज़्यादा लोगों को diabetes है। 5 करोड़ लोग ऐसे होंगे जिनको diabetes के बारे में पता नहीं है कि उनको diabetes है, और दो से ढाई करोड़, उसमें से दो से ढाई करोड़ लोग ऐसे हैं जो diabetes का ट्रीटमेंट भी ले रहे हैं। लेकिन ट्रीटमेंट लेने के बावजूद भी हमारा एवरेज ए वन सी जो है, जो अनकंट्रोल्ड है, वो 8 से 8.5 के रूप में है। अभी ये समस्या बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमको इसको क्या करें और कैसे इंटेंसिवली कंट्रोल करें। हम इसको क्लिनिकल इनर्शिया, जिसके अंदर कुछ फिजिशियन फैक्टर्स भी है और डॉक्टर्स के, के अलावा पेशेंट्स के फैक्टर्स भी है कि पेशेंट उसको बहुत कॉम्प्लाइंट नहीं है, दवाई रेगुलर नहीं लेते। लेकिन दो इंपॉर्टेंट रीजन बहुत कॉमनली देखे गए हैं। एक तो डॉक्टर्स के पास रेगुलर फॉलोअप नहीं है, क्योंकि ये बीमारी ऐसी है कि जहां उसको दर्द नहीं है इसलिए वो रेगुलरली फॉलो नहीं कर रहा है। और दूसरा, पेशेंट मॉनिटर भी नहीं करता, यदि सेल्फ मॉनिटरिंग भी नहीं करते और अपना एच बी वन सी भी नहीं कराते। मैं ऐसा मानता हूं कि यदि दो चीज में मेन चेंज किया जा सकते हैं, यदि हम उनको ज्यादा मॉनिटरिंग के लिए मोटिवेट कर सकें और उनको रेगुलरली एच बी वन सी करा के रेगुलर अपने डॉक्टर को मिलने का कर सकें, तो आई एम श्योर कि हम काफी जनों का H B one C better control ला सकते हैं। प्लस मास हमको awareness करना है। ये आज की diabetes Par Charcha ऐसा सुंदर प्रोग्राम जो हमारा सोशल मीडिया के ऊपर या टीवी के माध्यम से हम ज़्यादातर लोगों को बता सकेंगे, उससे हमारा awareness इंक्रीज होगा कि जो लोग diabetes की दवाई नहीं ले रहे हैं या जो दवाई को इरेगुलर ले रहे हैं या अपने आप को मॉनिटर नहीं कर पा रहे हैं, यदि वो अपने आप को रेगुलर करेंगे तो हम diabetes के ऊपर विजय प्राप्त कर सकते हैं, हम उनके कॉम्प्लिकेशन को रोक सकते हैं।
Thank you. Thank you sir.